तो भाई लोग, जो न्यूजीलैंड की टीम है ना, ये आधी टीम आई है आईपीएल के दौरे पे, जो बची कुची टीम है आधी वो गई है पाकिस्तान के दौरे पे T20 match खेलने के लिए। तो आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड, जो पहला T20 match खेला जाएगा 18 अप्रैल थर्सडे इंडिया टाइम अनुसार 7:30 PM से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। देखो भैया, सबको पता है वर्ल्ड कप आने वाला है, तो पाकिस्तान को तैयारी करनी है वर्ल्ड कप की, क्योंकि वो आईपीएल नहीं खेलते, तो बोले चलो हम वर्ल्ड कप की तैयारी ही कर लेते हैं। तो न्यूजीलैंड बोला अच्छा चलो फिर, आधे खिलाड़ी आईपीएल में बिजी हैं, पूरी दुनिया आईपीएल खेल रही है, तो जो बचे खिलाड़ी हैं हम उनको पाकिस्तान भेज देते हैं वर्ल्ड कप की तैयारी करने के लिए। तो जो पहला T20 match है, इस मैच में क्या होगा? क्या पाकिस्तान एक तरफा न्यूजीलैंड को हराएगा या न्यूजीलैंड की जो छोटी सी टीम है ये पाकिस्तान को मैचेस हरा सकती है और बोल सकती है कि हमको छोटा बच्चा समझ के कम मत समझना। वैसे अगर हम इन दोनों टीमों के हेड टू हेड Records की बात करें तो अभी तक 38 T20 match खेले गए, जिसमें से 21 मैच जीता पाकिस्तान, 17 जीता न्यूजीलैंड। यानी जब पाकिस्तान और न्यूजीलैंड की मैच T20 होते, जब न्यूजीलैंड की पूरी टीम खेलती है तब भी पाकिस्तान ज़्यादा मैचेस जीता है, तो छोटे बच्चे के लिए थोड़ा सा मुश्किल तो काम है। वैसे इन पाकिस्तान की सरजमी पे इनके बीच में 4 मैच खेले गए, दोनों टीमों ने 2-2 मैच अपने नाम पे किया। तो न्यूजीलैंड की टीम करे कि हम तो आपके घर में आके बराबर से आपको टक्कर देते, फिर से आपके घर में आ गए, और लास्ट 5 मुकाबले में पाकिस्तान 1 जीता, न्यूजीलैंड जीते 4। तो आखिरी के 5 मुकाबलों में कहीं ना कहीं जो न्यूजीलैंड की टीम है उन्होंने बढ़िया परफॉर्मेंस करी है। तो भैया क्या छोटे बच्चे फिर से कर लेंगे मैदान फतेह, या पाकिस्तान बोलेगा चल वे निकल, हमको हराएगा इस टीम के साथ? यही जानेंगे आज की वीडियो में कौन सी टीम जीतेगी आज का मैच। लेकिन उससे पहले ना, अगर अभी तक आपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार सब्सक्राइब, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए मेहनत करता हूँ, तो छोटा सा काम भाई के लिए कर ही सकते हैं। और साथ में ना वीडियो को लाइक भी कर देना। बाकी आप मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड के अलावा पूरा आईपीएल चल रहा है, और आईपीएल के सभी मैचों में या जो भी मैचेस होते हैं उन सभी मैचों में जब बोलता हूँ मैं विकेट जाएगा जिस ओवर में, उसी ओवर में विकेट जाता है। 6, 10, 15, 20 ओवर में जितने रन बोलता हूँ उतने रन बनते हैं। कहाँ पे? Telegram पे। जिस टीम को बोल देता हूँ मैच जीतेगी, बस वही टीम तो मैच जीतती है। जब इतना बढ़िया काम आपका भाई इतना बढ़िया अपडेट आपको Telegram पे देता है, तो इधर उधर घूमने की जरूरत क्या है। अभी डिस्क्रिप्शन में जाऊँ, वहाँ पे लिंक मिलेगी, जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहाँ पे भी लिंक मिल जाएगी। AFSHA Production HOUSE के नाम पे भाई का Telegram है। देखो बहुत से लोगों को यकीन नहीं होगा, नहीं यकीन तो जाओ Telegram पे, जो मैचेस अभी करवाएं हाल ही में उनकी अपडेट देख लेना, या फिर जो पाकिस्तान न्यूजीलैंड का मैच है इसको देख लेना कि जिस ओवर में बोलूंगा विकेट जाता है कि नहीं जाता, 6, 10, 20 ओवर में जितने रन बोलता हूँ बनते कि ना बनते, या जिस टीम को बोलूंगा मैच जीतने को मैच जीतती है कि नहीं जीतती। अगर अच्छा लगेगा तो Telegram पे बने रहना, नहीं अच्छा लगेगा तो वापस आ जाना, कोई पैसा थोड़ी ना लगेगा। अब इस मैच पे आए तो ये जो मैच है रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम रावलपिंडी में खेला जाएगा। इस मैदान पर अभी तक 4 मैच खेले गए इंटरनेशनल T20 के, और चारों ही मैच में क्या हुआ, टारगेट चेज डिफेंड एक भी मैच में नहीं हुआ। एवरेज स्कोर है 185, 185 रन, मतलब झोली नहीं बोरे भर भर के रन बनते हैं यहाँ पे। क्यों बनते हैं आगे बताऊंगा। टारगेट चेज की बात करें 177, 177 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेंज हो सकते हैं। टारगेट डिफेंड की बात करें 193, 193 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकते हैं। 177 से 193 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना मामला बराबरी का आ गया, चेंज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भैया यहाँ का जो सरफेस है ना बिल्कुल फ्लैट है, एक रोड होती है ना वैसा ही है, मतलब जो बॉल होता है बड़े तगड़े से बैट पे आता है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो मीडियम, मीडियम क्या थोड़ा सा छोटी कहेंगे तो चौके छक्के आसानी से लगते हैं। बल्लेबाजी के लिए जो पिच है बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। हेल्प की बात करें, जो गेंदबाज सटीक लाइन लेंथ से थोड़ा सा वेरिएशन अच्छी करते हैं, नकल बॉल स्लोवर का इस्तेमाल करते हैं, उनको थोड़ा सा परचेज मिल जाता है, मतलब विकेट मिल जाते हैं। बाकी पिटाई तो सभी की चलती रहती है इस मैदान पर। तभी यहाँ पे जो मैचेज होते हैं ना वो अक्सर हाई स्कोरिंग देखने को मिलते हैं। जो आज का मैच है ना ये भी आपको हाई स्कोरिंग ही देखने को मिलेगा। पावर प्ले की बात करें तो 50 से 55 के बीच में, 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 180 से 195 के बीच में। कहीं खुदा ना खास्ता पाकिस्तान की पहले बैटिंग आ गई ना तो मुझे लगता है 200-250 भी देखने को मिल सकता है अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करता तो, नहीं तो 180 से 100-200 के बीच में तो दिखेगा ओवरऑल। और अगर हम इस मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो पाकिस्तान ने 4 खेला, 3 जीता, 1 हारा। तो रावलपिंडी के मैदान पे पाकिस्तान को हराना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन न्यूजीलैंड ये काम कर चुका है। जो एक मैच न्यूजीलैंड इस मैदान पर खेला उसे जीता, ये जो मैच था पाकिस्तान से ही था। तो न्यूजीलैंड कह रहा हूँ कि पूरी दुनिया से आपने रावलपिंडी पे जीता होगा, लेकिन खेले कितने, 4 ही मैच खेले हैं, तो उसमें 3 जीते, एक मैंने खेला मैंने जीता। तो क्या न्यूजीलैंड वैसी परफॉर्मेंस दोहरा पाएगा या पाकिस्तान बोलेगा भाई बहुत हो गए बच्चे चलिए अभी निकल। तो सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पे पाकिस्तान की। अगर हम इनकी पॉसिबल Playing XI की बात करें पहले T20 match की, तो बाबर आजम कप्तान फिर से बन गए हैं, इनके साथ सेम अयूब ओपन करते नजर आ सकते हैं। तीसरे नंबर पर मोहम्मद रिजवान, जो कि थोड़ा सा मतलब हो सकता है कि रिजवान बाबर ओपन करे, तीसरे पे सैम अयूब, देखने वाली बात होगी कैसा कॉम्बिनेशन के साथ उतरते हैं। चौथे नंबर पे फखर जमान, क्योंकि और ओपनर की जगह ना भैया, 3 बहुत हैं। पांचवें पे उस्मान खान जो यूएई की नागरिकता ले गए थे, फिर से पाकिस्तान आए। छठवें पे आपको दिखेंगे इफ्तिखार अहमद। सातवें की बात करते इमाद वसीम संन्यास लिया था, वापस आए। आठवें पे सदाब खान, सदाबे की वापसी हो सकती है। नौवें पे शाहीन शाह अफरीदी, 10वें पे नसीम शाह, 11वें पे मोहम्मद आमिर, ये भी संन्यास लेते हैं, वापसी करते। तो पाकिस्तान की जो टीम है भैया वो तो खतरनाक दिख रही है, क्योंकि बाबर आजम आपको पता है रन पे रन मारते हैं और रावलपिंडी के मैदान पे रन मैच हो तो भैया इनके बल्ले से रन रुकना मुश्किल हो जाएगा। इनकी जो फॉर्म है बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, कमाल की T20 बल्लेबाज है। सैम अयूब की बात करें तो एक मैच में चलते हैं, एक मैच पे नहीं चलते, लेकिन जब भी चलते हैं मैच को एक तरफा कर देते हैं, क्योंकि सारे बॉल पे चौके छक्के लगाते हैं। रिजवान काफ़ी समझदार बल्लेबाज है, हालांकि PSL उस लेवल का नहीं गया जिस लेवल के मोहम्मद रिजवान बल्लेबाज है, लेकिन कोई बात नहीं, ये कभी भी फॉर्म में आ जाते हैं, लगभग फॉर्म में है ही, फॉर्म थोड़ी ना खराब है। हाँ, बात करें फ़खर जमान की तो पूरे PSL में जो फ़खर जमान थे इनकी फॉर्म जो थी वो 19-20 थी, आउट ऑफ फॉर्म थी। तो फ़खर जमान के पास मौका होगा फॉर्म में आने का, क्योंकि अभी ये फॉर्म में नहीं है। उस्मान खान की बात करें तो सोच लो कितनी तगड़ी फॉर्म है। जो यूवी बोला कि ना ना यूवी में नहीं, तू पाकिस्तान वापस आ, घर वापसी कर, तो फॉर्म इनकी खतरनाक है। इफ्तिकार अहमद की बात करें तो इस पीएसएल में इन्होंने बहुत अच्छा फिनिश किया है, लगभग सभी मैचों में एक आध दो मैच छोड़ के, तो इफ्तिकार चच्चा की भी फॉर्म खतरनाक है। बाकी इमाद वसीम की बात करें तो अगर इस्लामाबाद यूनाइटेड चैंपियन बना ना तो इमाद वसीम की परफॉर्मेंस, ऑलराउंडर परफॉर्मेंस की वजह से आखिरी के 3-4 मैचों में जो बल्लेबाजी गेंदबाजी करी थी ना वो ज़बरदस्त थी। अगर ऐसी परफॉर्मेंस करते रहे तो निश्चित तौर पर पाकिस्तान वर्ल्ड कप में काफ़ी ज़्यादा आगे जा सकता है। सदाब खान की बात करें तो इनकी भी फॉर्म पीएसएल से लौट गई, क्योंकि पीएसएल में इन्होंने रन भी बनाए और लगभग सभी मैचों में गेंदबाजी भी बढ़िया करी, किफ़ायती सभी मैचों में, विकेट हो सकता है ज़्यादा ना मिले। तो देखा जाए तो यहाँ पे 8 नंबर तक का बल्लेबाजी दिख रही है इनकी, जिसमें से दो खतरनाक ऑलराउंडर इफ्तिकार चचा को भी चलो ठीक है रहने दो, उनको ऑलराउंडर नहीं काउंट करते क्योंकि सदाब और इमाद हैं। उसके बाद शाहीन शाह अफरीदी खतरनाक गेंदबाज, इस पीएसएल में सबसे अच्छी गेंदबाजी करी, 17-18 विकेट है आखिरी के 10 मैचों में, मतलब बढ़िया गेंदबाजी करते हैं और इनको भी ऑलराउंडर कंसीडर कर सकते हैं भैया। 9 नंबर तक का बल्लेबाजी पहुंच गई। आपको पता है ना, जब ये कप्तान होते थे तो चौथे पांचवें नंबर पे पीएसएल में आ जाते थे, पीएसएल में तो कप्तान ही रहते हैं, पाकिस्तान भी टीम के कप्तान बने थे। नसीम शाह आज के टाइम पे सबसे खतरनाक स्विंग गेंदबाज, पिच कितना भी सपाट हो, किसी की बॉल स्विंग करे या ना करे, लेकिन नसीम शाह की बॉल स्विंग करती ही करती है। तो ये भी काफ़ी गजब की फॉर्म में बहुत बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। मोहम्मद आमिर the legend, ये तो है ही काफ़ी एक्सपीरियंस गेंदबाज और बहुत दिनों से क्रिकेट खेल रहे हैं, हमेशा बढ़िया परफॉर्म भी किया। तो ऊपर से नीचे तक अगर हम यहाँ पे पाकिस्तान टीम की बात करें तो सब कुछ बिल्कुल बढ़िया चल रहा है, बस बीच में थोड़ा सा फ़खर जमान की जो फॉर्म है ये अप डाउन है और रिजवान की थोड़ा सा फॉर्म ठीक ठाक है, खराब नहीं है, लेकिन देखा जाए तो सिर्फ फ़खर जमान को छोड़ के पूरी टीम ही इनकी खतरनाक दिख रही है। वहीं न्यूजीलैंड की बात करें तो केन विलियमसन कप्तानी करते नजर आएंगे। अरे पागल है, गुजरात में बैठे वो कहाँ से कप्तानी करेंगे। जो इनकी ओपनिंग जोड़ी होगी टिम सेफर्ट, अच्छा हुआ इनको किसी टीम ने नहीं लिया, नहीं तो ये भी वहीं पे होते। तो टिम सेफर्ट के साथ टिम रॉबिन्सन नया लड़का है, ओपन करते नजर आएगा। तीसरे नंबर पे आप दिखेंगे जोस क्लार्कसन, जो अभी पाकिस्तान गया था न्यूजीलैंड, तब इनको डेब्यू करने का मौका मिला था। चौथे नंबर पे मार्क चैपमैन दिखेंगे। वैसे मार्क चैपमैन छठवें पांचवें नंबर पे या सातवें नंबर पे बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन हर साल आईपीएल में इनको पाकिस्तान के सामने चौथे नंबर पर बल्लेबाजी करने का मौका मिलता, बढ़िया खेलते, फिर से मौका मिला। जो कप्तान है वो माइकल ब्रेसवेल, काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं जो बल्लेबाजी गेंदबाजी के साथ विकेट कीपिंग भी कर लेते हैं। छठवें नंबर पे जिमी निशाम भी काफ़ी एक्सपीरियंस ऑलराउंडर हैं। उसके बाद सातवें नंबर पे आपको कोल मैकेंची दिखेंगे। आठवें नंबर की बात करें तो आपको यहाँ पे जैकब डफी, नौवें नंबर पे आयुष सोढी, ये भी काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है। 10वें नंबर पे बेन सियर और 11वें नंबर पे बेन लिस्टर। तो ये न्यूजीलैंड की पहले मैच की पॉसिबल Playing XI होंगे। अगर हम यहाँ पे टिम सेफर्ट की बात करें तो काफ़ी बढ़िया T20 के बल्लेबाज है। फॉर्म की बात करें तो ठीक ठाक फॉर्म है, ना बहुत ज़्यादा खराब ना बहुत ज़्यादा अच्छी, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड के साथ पाकिस्तान के सामने जो T20 matches खेले थे उसमें ठीक ठाक परफॉर्मेंस करी थी। टिम रॉबिन्सन की बात करें तो डोमेस्टिक में जो इनकी परफॉर्मेंस थी बहुत ज़्यादा खास नहीं थी, ठीक ठाक थी, लेकिन ज़्यादा ऑप्शन है नहीं, टैलेंट है लेकिन परफॉर्मेंस उस टैलेंट के हिसाब से निकली नहीं, तो हम इनकी फॉर्म कहेंगे बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी देखते हैं कैसे। जोस क्लार्कसन के अंदर बहुत अच्छा टैलेंट है और बढ़िया परफॉर्म भी किया था इन्होंने डोमेस्टिक में, हालांकि जो इंटरनेशनल में मौके मिले उसका उतना ज़्यादा फायदा ना उठा पाए। मार्क चैपमैन काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, पहले हालैंड की टीम से खेलते थे, फिर न्यूजीलैंड आए, जहां भी गए अच्छी परफॉर्मेंस करी, हालांकि मौका उनको कम मिलता है। अगर खेलते भी जब प्रॉपर न्यूजीलैंड की टीम होती तो छठवें सातवें नंबर पर बल्लेबाजी करने आते हैं, लेकिन जब भी ऊपर इनको मौका मिला रन बनाए तो काफ़ी बढ़िया बल्लेबाज है, फॉर्म भी इनकी ठीक है। माइकल ब्रेसवेल I think चोट के बाद वापसी कर रहे हैं, चोट से पहले बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करते थे, न्यूजीलैंड की प्रॉपर टीम के साथ जाते थे, बढ़िया बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी करते थे। पिछले सीजन आरसीबी में भी खेला था, बढ़िया परफॉर्मेंस करी भी थी जो भी मैचेस खेला था। ये भी इनकी फॉर्म ठीक ठाक है, बस देखने वाली बात होगी कि चोट के बाद कैसी इनकी वापसी रहती है। जिमी नीशाम आपको पता है खतरनाक ऑलराउंडर है, जो बढ़िया बल्लेबाजी के साथ साथ बढ़िया 2-3 ओवर का गेंदबाजी को ऑप्शन देते हैं। इनकी भी फॉर्म जब भी इनको खिलाते हैं ये हमेशा ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करके देते हैं। कोल मैकेंसी की बात करें तो कोल मैकेंसी जो सुपर स्मैश खेला जाता है ना, उसमें बहुत ही बड़ी इन्होंने बढ़िया परफॉर्मेंस करी है, खास करके अपनी गेंदबाजी से थोड़ी बहुत बल्लेबाजी। लेकिन ये होता है कि कभी कभी अगर 1-2 मैच में बढ़िया करते हैं तो 1-2 मैच में फ्लॉप भी हो जाते हैं, तो हम कह सकते हैं ठीक ठाक है, अपने दिन पे बहुत अच्छा है, दिन ना हो तो वो तो सभी प्लेयर के साथ होता है, दिन ना हो तो कुछ भी हो सकता है। बाकी जैकब डफी की बात करें तो इनकी जो गेंदबाजी है काफ़ी शानदार चल रही है। चाहे हम यहाँ पे डोमेस्टिक की बात करें, आखिरी के 10 मैच में 14 विकेट चटकाए, मतलब 1-2 विकेट सभी मैचों में निकालते रहते हैं। ये न्यू बॉल से थोड़ा बहुत स्विंग भी करवा देते हैं, थोड़ा सा हिट एंड टेक वाले गेंदबाज है, पटक के सीने बराबर डालने वाले गेंदबाज। बाकी आईएसओडी की बात करें तो आप सबको पता है काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस स्पिनर्स है। न्यूजीलैंड की कोई भी टीम होती है बड़ी छोटी सब में ये खेलते हैं और हर जगह बढ़िया परफॉर्म भी करते हैं। कौन? आईएसओडी, काफ़ी एक्सपीरियंस है इनको। बात करें बेन सीयर्स की तो बेन सीयर्स एक उभरता हुआ बढ़िया गेंदबाज है तेज, जिसको बड़ी टीम के साथ मौका मिलता है और ठीक ठाक करी है, बहुत खतरनाक नहीं लेकिन ठीक ठाक करी है गेंदबाजी। आखिरी के 10 मैच में 15 विकेट चटकाए, तो मतलब 1, 2 या 3 विकेट सभी मैचों में चटकाते रहते हैं। बेन लिस्टर की बात करें तो बेन लिस्टर भी ठीक ठाक गेंदबाज हैं, लेकिन उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे न्यूजीलैंड टीम की बात करें तो बहुत ज़्यादा खराब टीम नहीं है, उभरते हुए सितारे हैं, टैलेंटेड है, 3-4 प्लेयर एक्सपीरियंस है, 5 प्लेयर एक्सपीरियंस है इसमें, आधी जो टीम है वो नहीं है। तो एक्सपीरियंस कम होने की वजह से हो सकता है पीछे रह जाए, ना कि टैलेंट की कमी नहीं है। अगर होता ना कि पूरी टीम हो, 1-2 लड़के को धीरे धीरे मौका करके एक्सपीरियंस दिया जाता तो टीम खतरनाक बनती, लेकिन फिर भी 5-6 मतलब लड़के एक्सपीरियंस है, 4-5 लड़के अनएक्सपीरियंस है, टीम बेहतर दिख रही है। बस देखने वाली बात होगी कि पाकिस्तान को टक्कर दे पाती है या नहीं दे पाती। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट 6 मैच के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो पाकिस्तान ने अपने आखिरी के 6 मैच में बस 1 जीता, 5 हारा, और ये 6 मैच ना न्यूजीलैंड से खेला है तो न्यूजीलैंड को इस चीज़ का थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिलेगा। न्यूजीलैंड की बात करें तो आखिरी के 6 मैच में 3 जीता 3 हारा, मतलब पहले शुरू के 3 मैच जीते थे, उसके बाद 3-4 मैच बैक टू बैक हार गए। सॉरी 6 में से 2 जीता 4 हारा, शुरू के 2 मैच जीते, उसके बाद 4 मैच लगातार बैक टू बैक हारे हैं, तो इनका भी रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 165, 165 T20 में 165 का बल्लेबाजी एवरेज, यानी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। पाकिस्तान की बात करें तो 170, 170, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है बल्लेबाजी एवरेज इनका। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो 8.97, 8.97 का मतलब है कि थोड़ा सा महंगे साबित होते हैं पाकिस्तान के गेंदबाज। बल्लेबाजी एवरेज भी बहुत ज़्यादा खराब है।
तभी आखिरी के 6 मैच में बस एक जीता 5 हारा। वहीं बात करें न्यूजीलैंड की तो इनका जो गेंदबाजी एवरेज है 9.01, 9.01 ये भी थोड़ा सा महंगा होता है, बल्लेबाजी एवरेज खराब चल रही है, तभी ये भी आखिरी के 6 मैच में 2 जीते 4 हारे। तो रिजल्ट में भले ही थोड़ा सा आगे है न्यूजीलैंड, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज में 4-5 रन से पाकिस्तान का बल्लेबाजी एवरेज न्यूजीलैंड से बेहतर नजर आ रहा है। लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो दोनों टीमों का एक जैसा ही है। तो भैया आज के मैच में क्या होगा, कौन सी टीम मैच उड़ा के ले जाएगी, जीतेगी, चलो मैं आपको अभी बता देता हूँ। लेकिन अभी तक आपने भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो ना यार, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए मेहनत करता हूँ तो अपने भाई के लिए इतना तो करना बनता है, साथ में वीडियो को लाइक भी कर देना, तो सही है। तो भाई लोग सारी एनालिसिस करने के बाद ये जो मैच है ना वो 70 and 30 का, 70 टीम पाकिस्तान, 30 टीम न्यूजीलैंड। और दोस्तों मुझे भी ऐसा लगता है जो ये मैच है ना टीम पाकिस्तान अपने नाम पे कर सकता है। बाकी मेरा Telegram ज्वाइन कर लो, क्योंकि पता है आईपीएल चल रहा है ना, तो Telegram पे जिस टीम को मैं बोलता हूँ आईपीएल में वही टीम मैच जीतती है, जिस ओवर में बोलता हूँ विकेट जाएगा उसी ओवर में विकेट जाता है। 5, 10, 15, 20 ओवर में जितने रन बोलता हूँ उतने ही रन बनते हैं। तो इतनी अच्छी अपडेट पूरे Telegram पे आपको कहीं नहीं मिलेगी। अगर आपको यकीन नहीं है तो आज ही Telegram पे जाओ, जो आज का मैच है, चाहे पाकिस्तान वाली मैच की बात कर लो या फिर आईपीएल की बात कर लो, आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पे Telegram की लिंक मिलेगी। AFSHA Production HOUSE के नाम पे भाई का Telegram है, जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी लिंक मिल जाएगी, ज्वाइन करके देखो। जो चीज़ें मैंने बोली है वो चीज़ें होती है कि नहीं होती, मतलब जिस ओवर में बोलता हूँ विकेट जाता है कि नहीं जाता, 10, 20, 15 ओवर में जितने रन बोलता हूँ बनते हैं कि नहीं बनते, या जिस टीम को बोलूँगा मैच जीतती है कि नहीं जीतती है। अगर वही चीज़ होती है तो Telegram पे बने रहना, अगर वो चीज़ नहीं होती तो चले आना 1-2 मैचों के बाद, कोई पैसा थोड़ी ना लगता है, लेकिन 2-3 मैच का मौका जरूर देना। तो बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.